हेलो स्टूडेंट्स, ये क्वेश्चन नंबर नाइन्थ है आपके सामने from the chapter permutations and combination. The sum of all the numbers greater than ten thousand formed by using the digits zero two four six eight, no digit being repeated in any number is, ये है। तो इसका मतलब क्या है कि आपके पास ये जो डिजिट्स दे रखे हैं, इन डिजिट से आपको कुछ नंबर्स फॉर्म करने हैं जो कि टेन थाउजेंड से ग्रेटर होंगे, और फिर उन सभी नंबर्स का, उन सभी नंबर्स को आपको जोड़ना है और जोड़ के जो यहाँ पर आंसर आ रहा है उसके साथ मैच करना है। तो बच्चों, अगर ये क्वेश्चन आपको डायरेक्टली करना है तो हमारे पास डायरेक्टली भी फॉर्मूला है, ठीक है। तो डायरेक्ट फॉर्मूला, अ, कैसे आया, मैं पहले, पहले आपको डायरेक्ट फॉर्मूले से करके दिखाऊंगा। डायरेक्ट फॉर्मूला कैसे आया उसके लिए आपको क्वेश्चन नंबर एट्थ देखना ज़रूरी है, तभी आप क्वेश्चन नंबर नाइन्थ पर आएँ। और डायरेक्ट करने के बाद फिर मैं आपको लॉन्ग जो फॉर्मूला है हमारे पास उस फॉर्मूले के तरीके से समझाऊंगा। तो आइए बच्चे इसको स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन आपने देख ही लिया है, तो आप एक चीज़ यहाँ पर ध्यान रखें कि यहाँ पर जो आपको डिजिट्स दे रखे हैं वो डिजिट्स हैं आपके पास ज़ीरो टू फोर सिक्स एट, ठीक है, ध्यान से देखना, ज़ीरो टू फोर सिक्स एट, और इनको लेकर जो नंबर आपके पास बनेगा वो एक फाइव डिजिट नंबर होगा, फाइव डिजिट नंबर होगा, और वो आपका टेन थाउजेंड से ग्रेटर होना चाहिए। ऑब्वियसली टेन थाउजेंड से ग्रेटर होने के लिए इस जगह जो नंबर है वो वन या वन से ग्रेटर होना चाहिए, पर चूंकि यहाँ वन तो है नहीं, चार वन से ग्रेटर हैं और एक जो नंबर ज़ीरो है वो वन से छोटा है। तो अगर मैं बारी-बारी से इन नंबर्स को यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर बिठाता हूँ तो आपके पास जो नंबर्स आएंगे उनमें से कुछ नंबर तो टेन थाउजेंड से ग्रेटर होंगे और थोड़े बहुत नंबर ऐसे भी होंगे जो टेन थाउजेंड से छोटे भी होंगे। पर ध्यान रहे आपको इसमें सिर्फ टेन थाउजेंड से जो ग्रेटर नंबर है उनका सम फाइंड करना है, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आपको फॉर्मूला बता देता हूँ, जो फॉर्मूला आप यहाँ पर यूज़ करोगे, जो कि क्वेश्चन नंबर एट्थ में मैं आपको बचा, बता चुका हूँ, वो है sum of the digits, sum of the digits multiply n minus one factorial multiply ten की power n minus one over ten minus one, ठीक है। तो बच्चों हम सबसे पहले क्या करते हैं, इसी फॉर्मूले के बेसिस पर पहले मैं इस क्वेश्चन को आपको समझाता हूँ। ठीक है, हमारे पास टोटल कितने हैं नंबर, ये 0 2 4 6 8। अगर मैं इन सारे के सारे डिजिट्स का यूज़ करूं, इन प्लेसेस पर इनको बिठाऊं, तो आपके पास जितने भी 5 डिजिट नंबर्स बनेंगे उनमें से बहुत सारे नंबर्स तो 10,000 से ग्रेटर होंगे और कुछ नंबर्स 10,000 से छोटे होंगे। सिर्फ वही नंबर 10,000 से छोटे होंगे जो बने होंगे ज़ीरो को यहाँ पर रखने पर। तो हम क्या करते हैं, इस फॉर्मूले का इस्तेमाल दो तरीके से करेंगे। पहले तो हम करते हैं इसमें सम ऑफ द डिजिट्स का यहाँ पर मतलब हुआ कि 0 plus 2 plus 4 plus 6 plus 8, total numbers कितने हैं, 5 है ना, तो ये 5 माइनस 1 क्या हो जाएगा आपके पास 4, 4 factorial मल्टीप्लाई 10 की पावर 5 माइनस 1 ओवर 10 माइनस 1। ठीक है बच्चों, इसको अगर जोड़ लें, 8 6 हो गया आपका 14, ये 18, ये 20, तो 20 मल्टीप्लाई 4 factorial मल्टीप्लाई 10 की पावर 5 माइनस 1 ओवर ये 9 हो गया। तो बच्चों ये हमारे पास जो पहला स्टेप मैंने आपको समझा दिया, इस स्टेप में आपके पास ये क्या चीज़ बनी है, ये बने हैं उन सभी 5 डिजिट नंबर का सम आ गया है जो कि इन पांचों को यूज करने पर बना। अब इसमें ऐसे नंबर्स भी आ गए, ऐसे नंबर्स का भी एडिशन हो गया है जो जीरो को यहां रखने से बने हैं। मतलब मैं आपको स्टार्टिंग में बता चुका था कि जब इन सभी डिजिट्स को आप यहाँ पर रख रहे हो तो एक बार आपने ज़ीरो भी रखना होगा। तो जब आपने ज़ीरो रखा तो उस वक्त जो नंबर आपके पास बनकर आया वो 4 डिजिट था। तो इसका मतलब ये जो आपके पास सम आया है इसमें 4 डिजिट्स नंबर्स का सम भी है जिसको आपको हटाना है, क्योंकि आपको सिर्फ यहाँ पर जो नंबर हैं वो 5 डिजिट नंबर्स के ही सम आपको दिखाने हैं। बातें समझ में आ गई होंगी। तो अगर फिर अब 4 डिजिट्स नंबर को इसमें से माइनस करना है तो उसके पहले पहले आपको 4 डिजिट नंबर के सम फाइंड करने होंगे। तो उसके लिए फिर आप 0 को इंक्लूड नहीं कर सकते, तब आप सिर्फ 2 4 6 8 को ही इंक्लूड करेंगे यहाँ पर विद दिस फॉर्मूला। तो सम ऑफ द डिजिट्स में आएगा 2 4 6 8, ये हो गया। मल्टीप्लाई, यहाँ पर n की जगह आप क्या रखोगे, फोर, तो फोर माइनस वन का factorial मल्टीप्लाई ये हो जाएगा टेन की power four minus one over ten minus one. यहाँ पर ये हमारे पास क्या हो जाएगा, ट्वेंटी मल्टीप्लाई ये क्या हो जाएगा, थ्री factorial, ये क्या होगा, टेन की power four minus one over nine. अब इसमें से हमें ये वाला क्या करना है, माइनस करना है। इन दोनों को हमें क्या करना है, माइनस करना है। तो ऊपर है twenty multiply four factorial multiply ten की power five minus one over nine, minus करना है twenty multiply three factorial multiply ten की power four minus one over nine. अब इन दोनों में से कॉमन क्या आ रहा है, ट्वेंटी ओवर नाइन कॉमन आ रहा है। यहाँ पर आपके पास ये क्या बना है, आपके पास four factorial, four factorial ten की power five minus one minus ये क्या बना है, थ्री factorial टेन की पावर फोर माइनस वन, ये इस तरीके से। अब हम इसको यहाँ पर सॉल्व कर लेते हैं। सॉल्व करके भी हम यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारा आंसर क्या आ रहा है। ये हमारे पास है फोर factorial, हम इसको सॉल्व कर सकते हैं, और यहाँ पर थ्री factorial है, हम इसको भी सॉल्व कर सकते हैं, और उसके बाद हम अपने आंसर को मैच करेंगे। तो देखें ये हमारे पास ट्वेंटी ओवर नाइन आ गया। अच्छा, मैं यहाँ ऐसा कर सकता हूँ, थोड़ा सा और सिंप्लीफाई, ये हमारे पास फोर factorial दिख रहा होगा आपको यहाँ से, इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ फोर मल्टीप्लाई थ्री factorial, ठीक है, ताकि मैं थ्री factorial को कॉमन ले सकूँ, और ये हो गया मेरा टेन की पावर फाइव माइनस वन और ये टेन की पावर फोर माइनस वन, यहाँ पर थ्री factorial है। थ्री factorial का मतलब क्या होता है, सिक्स, तो मतलब मैं सिक्स को बाहर कॉमन ले रहा हूँ। ध्यान रखें थ्री factorial का मतलब क्या होता है, सिक्स, मैं सिक्स को बाहर ले रहा हूँ तो हो जाएगा twenty over three nine multiply six, और अंदर बचा four multiply ten raise to the power five minus one minus ten raise to power four minus one. अब लास्ट है, इसको सॉल्व करते हैं। ये नाइन है नीचे, ठीक है, ये नाइन है, ध्यान रखें ये, तो ये नाइन है तो थ्री टू ज़ा और थ्री थ्री ज़ा नाइन, ट्वेंटी को टू से मल्टीप्लाई कर दो तो ये आ गया हमारे पास फोर्टी, नीचे आ गया थ्री, अब बाकी जो बचा हुआ है इसको लिख लो फोर मल्टीप्लाई टेन की power five minus one minus ten की पावर फोर माइनस वन। अब देखें कि कौन सा जो ऑप्शन है वो इसको मैच करता है। ये देखिए जो ये वाला ऑप्शन है forty over three four ten की power five minus one minus ten की पावर फोर माइनस वन, तो इस वाले ऑप्शन को ये मैच करता है, तो बी आंसर इसमें सही है। तो जिस अगर आपने क्वेश्चन नंबर एट्थ नहीं देखा है तो फिर ये जो डायरेक्ट फॉर्मूला आया है कैसे आया, मैं सिर्फ एक के लिए आपको यहाँ पर बता देता हूँ। अगर आपने एट्थ जो नहीं है क्वेश्चन है उसको उसका सोल्यूशन नहीं देखा है, क्योंकि अगर देख लिया है तो आपको इसलिए पता लग जाएगा कि ये जो फॉर्मूला है वो कहाँ से आया है। ठीक है, तो मैं फिर से आपको यहाँ पर इसको बता देता हूँ कि कैसे करेंगे। तो हमारे पास क्वेश्चन ये था कि ज़ीरो टू फोर सिक्स एट इन नंबर्स को लेकर एक फाइव डिजिट नंबर बनाना है, ठीक है, और वो जो नंबर्स हैं वो टेन थाउजेंड से ग्रेटर होना चाहिए। तो टेन थाउजेंड से ग्रेटर वाला कॉन्सेप्ट को छोड़ दो, क्योंकि मुझे तो डायरेक्टली फॉर्मूला बताना है, आपने आपको मैंने फॉर्मूला बताना है सिर्फ। तो आप ये देखें कि इन पांच प्लेसेस पर, अभी भूल जाओ कि ज़ीरो यहाँ पर रखने पर आपके पास फोर डिजिट नंबर बनेगा, अभी वो भूल जाओ, सिर्फ मैंने फॉर्मूला बताना है आपको। तो आपको ये चीज़ तो पता है कि हमारे पास टोटल ये पांच नंबर्स हैं, ठीक है। तो इन पांच नंबर्स को लेकर टोटल जो फाइव डिजिट नंबर्स बनेंगे वो बनेंगे फाइव factorial, जो किसके बराबर होगा एक सौ बीस के। ठीक हो गया। इसका मतलब है हर डिजिट वंस प्लेस पर चौबीस बार आएगा, मतलब ये भी चौबीस बार, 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 तो हर डिजिट इस प्लेस पर चौबीस बार आएगा। इसी तरीके से इस प्लेस पे भी हर डिजिट चौबीस बार आएगा, चौबीस तभी, क्योंकि एक सौ बीस का यहाँ पर मतलब ये है कि आपके पास जो फाइव डिजिट नंबर बनाओगे कुल एक सौ पचास बनेंगे, तो वंस प्लेस पर हर कोई चौबीस बार आएगा, टेंस प्लेस पे भी चौबीस बार, हंड्रेड प्लेस पे भी चौबीस बार, और थाउजेंड और टेन थाउजेंड प्लेस पे भी चौबीस चौबीस बार आएगा। ये एक चीज़ मैंने आपको बता दी, ठीक है। तो इस प्लेस पर एट जो है, क्योंकि अगर मैं सारे के सारे फाइव डिजिट नंबर्स को लिखूं और उसके सभी वंस प्लेस के नंबर को ऐड करूं तो आठ को मुझे चौबीस बार जोड़ना पड़ेगा, जो कि होगा आठ गुणा चौबीस, मतलब एट मल्टीप्लाई ट्वेंटी फोर। ऐसे ही सिक्स भी ट्वेंटी फोर बार आएगा, ऐसे ही फोर भी ट्वेंटी फोर बार आएगा, ऐसे ही टू भी ट्वेंटी फोर बार आएगा, ज़ीरो भी ट्वेंटी फोर बार आएगा। ये आपको समझ में आ गया होगा। तो इसमें से अगर मैं ट्वेंटी फोर बाहर निकाल लूँ तो eight plus six plus four plus two plus zero multiply, ये हो गया आपके पास twenty four. Eight plus six plus four plus two plus zero multiply twenty four होता है फोर factorial. ठीक हो गया। ये तो था यूनिट प्लेस के लिए, अगर नंबर यूनिट प्लेस पे हो। अब आते हैं टेंस प्लेस पर।
अब आपको पता है टेंस प्लेस पर अगर यहाँ पर टू है तो इसका मतलब वो ट्वेंटी है। कैसे? अगर ये ट्वेंटी थ्री लिखा है तो टू अगर टेंस प्लेस पे है तो मैं इसको लिख सकता हूँ ट्वेंटी प्लस थ्री, मतलब two multiply ten plus three. तो जो टेंस प्लेस पे है वो टेन से मल्टीप्लाई होता है, जो हंड्रेड प्लेस पे है वो हंड्रेड से मल्टीप्लाई होता है। प्लेस वैल्यू के बारे में आप पहले से जानते हैं। तो इसका मतलब है इस प्लेस पे जो एट है वो कितनी बार आएगा? चौबीस बार, छः भी चौबीस बार, चार भी चौबीस बार, दो भी चौबीस बार, ज़ीरो भी चौबीस बार। पर इस प्लेस में एट को एट ना बोलकर हम उसको एट्टी बोलेंगे, तो हम कहेंगे एट्टी मल्टीप्लाई चौबीस। एट्टी जो है वो चौबीस बार आएगा, सिक्सटी जो है वो चौबीस बार आएगा, फोर्टी जो है वो चौबीस बार आएगा, ट्वेंटी जो है वो चौबीस बार आएगा और ज़ीरो को तो ज़ीरो ही बोलेंगे, ज़ीरो जो है वो चौबीस बार आएगा। इन सब में से चौबीस फिर से कॉमन निकाल लो और टेन भी निकाल लो, तो eight plus six plus four plus two plus zero multiply, आप टेन भी निकाल चुके हैं, चौबीस भी निकाल चुके हैं। चौबीस को हम ऑलरेडी फोर factorial बोल चुके हैं, तो मैं इसके लिखूंगा eight plus six plus four plus two plus zero into ten और ये फोर factorial. इसी तरीके से अगर मैं हंड्रेड प्लेस की बात करूं तो हंड्रेड प्लेस पर ये हंड्रेड प्लेस है, इस प्लेस पे एट जो है वो चौबीस बार आएगा, सिक्स भी चौबीस बार आएगा, फोर भी चौबीस बार, टू भी चौबीस बार, हर नंबर चौबीस बार आएगा। लेकिन एट को एट ना बोल के एट हंड्रेड बोलेंगे तो ऐसा ही कुछ बनेगा, eight plus six plus four plus two plus zero into ten नहीं आकर के आएगा हंड्रेड और ये फोर factorial. ऐसे ही थाउजेंड प्लेस के लिए आपके पास ऐसा ही कुछ लिखेंगे, eight plus six plus four plus two plus zero into ये थाउजेंड इंटू फोर factorial. और टेन थाउजेंड प्लेस पे क्या लिखेंगे हम, टेन थाउजेंड प्लेस पे हम क्या लिखेंगे, eight plus six plus four plus two plus zero into ये ten thousand into four factorial. तो ये थोड़ा सा फास्ट लिखा मैंने क्योंकि सारी चीज़ें एक जैसी हैं। अब हम इन सबको जोड़ते हैं, मतलब यूनिट प्लेस पे, यूनिट प्लेस पे जब सभी को जोड़ा तो आपके पास ऐसा कुछ आया था, टेंस प्लेस पे जोड़ा तो ये कुछ आया, हंड्रेड प्लेस पे जोड़ा ये आया, थाउजेंड प्लेस पे और टेन थाउजेंड प्लेस पे। अब इन सभी को मुझे जोड़ना है, तो जब जोड़ूंगा तो कॉमन क्या आ रहा है पहले तो ये देख लो। हमारे पास कॉमन आ रहा है eight plus six plus four plus two plus zero, ये आ रहा है कॉमन। और क्या कॉमन आ रहा है, फोर factorial कॉमन आ रहा है। और अंदर क्या बच रहा है ब्रैकेट में, यहाँ पर तो वन बचा, इससे तो वन बचा, वन को हम कहेंगे टेन की पावर ज़ीरो, और यहाँ से क्या बचा, टेन बचा, इसको टेन की पावर वन कह देते हैं। यहाँ से क्या बचा, हंड्रेड, इसको टेन की पावर टू कहेंगे। यहाँ से बचा थाउजेंड, इसको टेन की पावर थ्री कहेंगे। और यहाँ से बचा टेन थाउजेंड, इसको टेन की पावर फोर कहेंगे। तो बच्चों इस तरीके से आपने देखा हमारे पास ऐसा कुछ आया है। मैं इसको एज इट इज़ कॉपी कर दूंगा, फोर factorial को कॉपी कर दूंगा। ये हमारे पास क्या बना है, एक ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन बना है, एक जीपी बना है। तो जीपी को हम सॉल्व कैसे करते हैं वो भी मैं इसमें बता देता हूँ आपको। तो इसी को मैं नेक्स्ट पेज में कॉपी करता हूँ। तो ये है बच्चों हमारे पास क्या आया था पीछे, eight plus six plus four plus two plus zero multiply क्या आया था हमारे पास, फोर factorial और मल्टीप्लाई टेन की पावर ज़ीरो, टेन की पावर वन, टेन की पावर टू, टेन की पावर थ्री प्लस टेन की पावर फोर। इसको एज इट इज रहने दें, eight plus six plus four plus two plus zero. ये फोर को मैं लिख सकता हूँ फाइव माइनस वन का factorial और ये जीपी है, ठीक है, फाइव टर्म्स, फाइव टर्म्स है, नंबर ऑफ टर्म्स फाइव हैं, तो ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन में जाएगा टेन की power five minus one over ten minus one. अब ये हमारे पास फाइनल आंसर आ गया है। इसमें इसकी जगह मैं लिख लेता हूँ sum of all the digits multiply, क्योंकि टोटल यहाँ फाइव डिजिट्स थे इसलिए यहाँ फाइव लिखा है, और अगर एन होते तो एन माइनस वन का factorial, और यहाँ पर भी फाइव की जगह एन होता minus one over ten minus one. तो बच्चों इस तरीके से हमारे पास ये बनकर तैयार हो गया फॉर्मूला, और इसी फॉर्मूले को मैंने स्टार्टिंग में यूज़ किया था। तो अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, सभी को ये वीडियो शेयर करें, और किसी क्वेश्चन में अगर कोई प्रॉब्लम होती है तो कमेंट सेक्शन पे मेंशन जरूर करें। Thank you so much.